तो Realme वालों ने कुछ कमाल किया है, एक नई सीरीज लॉन्च किया है Realme P सीरीज। इसमें P स्टैंड करेगा परफॉर्मेंस के लिए और P1 पहला फ़ोन है उनका पंद्रह हज़ार के नीचे छः लाख उसके एन टू स्कोर आ रहे हैं। बहुत पावरफुल ये फ़ोन होने वाला है। बट उसके अलावा क्या चीज़ें हैं, क्या परफॉर्मेंस के साथ सारी चीज़ें बैलेंस मिल रही है आपको पंद्रह हज़ार के अंदर, वही जानते हैं बहुत सिंपल तरीके से। पहली बार इस चैनल पर आए तो मेरा नाम है प्रभ विर्क, प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है। हर बार की तरह Realme वाले आपको बॉक्स में सब कुछ देते हैं, इवन डिस्प्ले पे स्क्रीन प्रोटेक्टर भी लगा के देते हैं, तो पहले दिन आपको टेम्पर ग्लास ढूंढना नहीं पड़ेगा, नॉर्मल स्क्रैचेस से ये प्रिवेंट कर लेगी। अब डिज़ाइन के अंदर ये जो फ़ोन है एकदम बॉक्सी डिज़ाइन लेके आता है, फ्लैट एजेस है, पतला ये फ़ोन है और ये भी वही Realme का कैमरा मॉड्यूल लेके आता है जिससे पता चल जाए कि हाँ ये भी Realme का फ़ोन है। और लाइट हिट करती है तो हल्का सा एक पैटर्न भी प्रोड्यूस करते हैं। अब पूरा इसके पीछे ना एक पैटर्न है, पहले तो मैट फिनिश है तो गंदा वगैरह नहीं हो रहा है, और वो जो पैटर्न है ना एक फिनिक्स बर्ड करके आती है जिसके रेड फेदर्स होते हैं, तो इस पूरे फोन पे वो रेड फेदर्स करके बना हुआ है, काफी कूल लग रहा है डिजाइन। अच्छा वैसे ये फोन कंफर्टेबल भी है, हाथ में भी अच्छा फिट हो रहा है और ये फोन 190 ग्राम तक पहुंचता है, तो हाँ कंफर्टेबल भी आपको फील होगा। बिल्ड के अंदर पीछे पूरा प्लास्टिक है, काफी सॉलिड फील हो रहा है। डिस्प्ले के अंदर ड्रैगन ट्रेल की आपको प्रोटेक्शन मिलती है और I P fifty four की रेटिंग है, तो नॉर्मल वाटर स्प्लैश से कुछ नहीं होगा। और हैप्टिक्स के अंदर भी सेपरेशन है, बेस्ट हैप्टिक्स मोटर तो यहाँ पे नहीं है, लेकिन आप कुछ भी टाइप वगैरह स्वाइप वगैरह करोगे हल्का हल्का सा सेपरेशन जरूर आपको फील होगा। अब डिस्प्ले क्वालिटी भी अच्छी चूज की है, एमोलेड डिस्प्ले आपको मिल रही है, फुल एच डी प्लस। पहले बेजल्स मुझे बहुत अच्छे लगे, काफी यूनिफॉर्म बेजल्स हैं और इवन वाटर टच वाला भी ऑप्शन मिलता है, तो आपके हाथ गीले होंगे ना तो भी आप डिस्प्ले यूज कर सकते हो। वैसे क्वालिटी के अंदर Realme के वही आपको पंची कलर्स मिलते हैं, ब्लैक्स भी काफी अच्छे प्रोड्यूस कर रहा है, एच डी आर भी ये डिस्प्ले सपोर्ट करती है। और क्योंकि फोन बहुत पावरफुल है तो यूट्यूब में फोर के में एच डी आर के साथ एकदम स्मूथली इस पर वीडियो चल रही है। यूज करने में भी फोन काफी स्मूथ है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। वैसे बहुत ब्राइट है डिस्प्ले, आउटडोर में लेके जाते हो टू थाउजेंड निट्स की आपको पीक ब्राइटनेस मिलती है, आसानी से यूज कर सकते हो। इन डिस्प्ले Fingerprint scanner भी है इस प्राइस पे, जो कि हर बार और काफी फास्ट काम कर रहा है। तो यस डिस्प्ले भी अच्छी चूज करती है, इवन Sound Quality के अंदर भी ड्यूल स्पीकर है, डेडिकेटेड है, एक बॉटम में है एक टॉप पे है, हेडफोन जैक भी है, बहुत लाउड, अच्छी क्वालिटी, अच्छी डिटेल प्रोड्यूस कर रहे हैं। अब सॉफ्टवेयर इंपॉर्टेंट होता है, Realme का कैसा आ रहा है, तो यहाँ पे लेटेस्ट है। पहले तो एंड्रॉइड 14 पे ये फोन चल रहा है, Realme UI 5.0 है, दो मेजर अपडेट मिलेंगे, तीन साल तक सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे। प्राइस के हिसाब से ये सपोर्ट भी अच्छा है। हाँ आपको साफ सफाई करनी पड़ती है, स्टार्टिंग में ही तीन चार चीजें ऑन आती हैं, इन्हें आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद काफी प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स मिलते हैं। अच्छी बात यह कि सबके सब अनइंस्टॉल हो जाते हैं। हॉट गेम्स, हॉट ऐप्स भी मिलते हैं जिन्हें आपको होल्ड करके रखना है, सेटिंग में जाना है और ऑफ कर देना है। ये हो गई आपकी साफ सफाई। मेहनत आपसे करवाते हैं, एक बार ये कर लोगे क्लीन हो जाएगा। एक चीज और है कि ऐप ओपनिंग और ऐप क्लोजिंग वो वाले एनिमेशन मिसिंग है, जहां से ऐप खोलते हो वहीं पे जाके वो बंद नहीं होते। बट उसके अलावा फीचर्स आ रहे हैं, जैसे ऐप लॉक आपको मिलता है, ड्यूल ऐप्स है, ऐप हाइड वगैरह कर सकते हो। यहाँ पे आपको स्लाइड बार मिलता है जिसके अंदर वो फाइल डॉक वाला ऑप्शन मिलता है। वो जो Realme का मिनी कैप्सूल वाला फीचर है वो भी यहाँ पे आपको मिलता है। वैसे यहाँ पे आपको कॉल रिकॉर्डिंग करनी है, प्ले स्टोर से ओ डायलर करके एक ऐप है उसे डाउनलोड कर लेना, उसमें आप चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। तो फीचर्स सारे हैं, थोड़ी सी मेहनत करवाते हैं और एनिमेशन आपको मिसिंग मिलते हैं। वैसे अभी तक आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो नीचे जो लाइक एंड शेयर वाले बटन है ना, वो मिसिंग नहीं है, वो आपको दिख जाएंगे, तो उसे प्लीज़ आप दबा देना, इससे ही वीडियो चल जाएगी। अब परफॉर्मेंस की बात करते हैं जिसके लिए आप रुके हुए हो। तो यहाँ पे मीडियाटेक का 7050 प्रोसेसर है, L P D R four X RAM है और U F S three point one की स्टोरेज है। एन टू टू स्कोर्स तो आपने ऑलरेडी देख लिए हैं भाई, 6 लाख के क्लोज आ रहे हैं, लेकिन स्टोरेज के स्कोर्स आपको मैं दिखाना चाहता हूँ। वन प्लस ट्वेल्व आर के अंदर भी U F S three point one की स्टोरेज है ना, तो उसके साइड बाई साइड इसकी स्टोरेज के स्कोर्स देखो भाई, कितने कमाल के इसके स्टोरेज स्कोर्स आ रहे हैं। एंड आपको मैं नॉर्मल टास्क की परफॉर्मेंस दिखाना चाहता हूँ। ऐप ओपनिंग टाइम्स इस फोन की आपको बहुत ही अच्छी फील होगी, काफी जल्दी ऐप्स ओपन हो रहे हैं। हाँ, यहाँ पे अगर ये ऐप एनिमेशन दे देते ना तो ये फोन बहुत ही कमाल का फील होता, लेकिन इसके अलावा 15,000 के नीचे जितने मैंने फोन टेस्ट किए हैं, one of the most responsive ये फोन फील हुआ। रैम मैनेजमेंट भी अच्छी है। बेस्ट पार्ट ये है कि बेस वेरिएंट के अंदर ही आपको छह जीबी रैम मिल रही है। वैसे मैं जो फोन टेस्ट कर रहा हूँ वो एट जीबी रैम लेके आता है एंड इसकी परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छी है। अब गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी है, तो यहाँ पे मैंने बीजीएमआई ट्राई किया, जितना भी स्मूथ प्लस एक्सट्रीम ये फोन सपोर्ट कर जाता है, यानी सिक्सटी एफ पी एस पे आप खेल सकते हो। बेस्ट पार्ट ये है कि टू फोर्टी हर्ट्ज का आपको टच सैम्पलिंग रेट मिलता है, लेकिन इंस्टेंट टच जिसे कहते हैं टू थाउजेंड टू हंड्रेड हर्ट्ज का मिलता है। एंड गेमिंग भाई बहुत ही स्टेबल और बहुत ही स्मूथ आपको फील होगी। जायरो प्लेयर हो, जायरो के अंदर भी बिल्कुल डिले नहीं मिलता। हाँ, गेमिंग की थी तो हल्का सा मुझे वार्म फील हुआ मैंने, लेकिन सीपीयू थ्रोटलिंग जब की ना तो 90% की थ्रोटलिंग मिली। हाँ, ऑलमोस्ट ग्राफ इसका ग्रीन में रहता है, तो हाँ परफॉर्मेंस भी काफी स्टेबल फील हो रही है। और जिस कंपनी के लिए सीरीज लॉन्च की जा रही है परफॉर्मेंस के लिए रियलमी पी सीरीज, वो काम तो ये मस्त कर रहा है, बट बाकी सारी चीजें मस्त आ रही है, तो क्या कैमरा भी मस्त है, तो वो थोड़ा सा जान लो। देखो मेन कैमरा इसमें फिफ्टी एम पी का है और डे टाइम के अंदर मैंने टेस्ट किया था, इसमें टू एक्स डिजिटल जूम का भी ऑप्शन मिलता है। तो साइड बाय साइड वो फोटो देखो तो आपको डिटेल्स तो यहाँ पे मिल रही हैं, कलर्स भी अच्छे आ रहे हैं, स्किन टोन्स भी यहाँ पे अच्छे आ रहे हैं, लेकिन कई बार जैसे आपके पीछे सूरज वगैरह होगा या हार्श लाइट होगी तो वहाँ पे लाइट काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, तो एच डी आर का थोड़ा सा इन लोगों को काम करने की जरूरत है। पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर भी एजिटेशन आपको अच्छा मिल रहा है, यहाँ पे भी कलर स्किन टोन्स अच्छे आ रहे हैं, बट लाइट कंट्रोल के अलावा सब कुछ काफी अच्छा लग रहा है। लो लाइट के अंदर भी काफी ब्राइट इमेजेस आ रही हैं, कलर्स यहाँ भी अच्छे हैं, लेकिन स्किन टोन्स जरूर थोड़े से व्हाइट कर देता है, बट ओवरऑल फोटोज यूजेबल है। बेस्ट पार्ट है क्योंकि ये फोन बहुत पावरफुल है तो फोर के के अंदर भी इससे वीडियो बना सकते हो। फोर के के अंदर जरूर डिटेल आपको ज़्यादा मिल रही है, बट यहाँ पे स्टेबिलिटी आपको नहीं मिलती। स्टेबल वीडियो बनानी है, बेस्ट पार्ट है ten eighty P sixty F P S में आप वीडियो बना सकते हो एंड वो एकदम स्टेबल बनती है। तो ये इसका मेन कैमरा है, थोड़ा सा एच डी आर यानी हार्श लाइट पे थोड़ा सा काम करने की जरूरत है और लो लाइट में स्किन टोन्स को थोड़ा बेहतर करने की जरूरत है। वैसे सेल्फी कैमरा सिक्सटीन एम पी का है, दिन में यूज करते हो, यहाँ पे डिटेल्स भी अच्छी आ रही है, कलर्स भी अच्छे हैं, स्किन टोन्स भी आपको अच्छी मिल रही है और यहाँ पे तो एच डी आर भी अच्छा है। हाँ, हार्श लाइट कंडीशन में भी आप फोटो खींच रहे हो तो वहाँ भी लाइट कंट्रोल अच्छा है। पोर्ट्रेट शॉट्स भी इसके काफ़ी अच्छे आ रहे हैं एंड ओवरऑल फोटो काफ़ी अच्छी लग रही है। वैसे लो लाइट के अंदर भी काफ़ी ब्राइट इमेजेस है, कलर्स भी अच्छे हैं, लेकिन स्किन टोन्स में वही जो मेन कैमरा कर रहा था, हल्के से स्किन टोन्स काफ़ी वाइट हो जाते हैं। वैसे इससे लेकिन ten eighty P thirty F P S पे आप वीडियो बना सकते हो एंड वहाँ पे भी हल्का हल्का सा आपको शेकीनेस मिलता है। तो सेल्फी कैमरे में वीडियो की स्टेबिलिटी पे इन लोगों को थोड़ा सा काम करना है और रात में स्किन टोन्स यहाँ पे भी थोड़े से काम करने हैं।
सारी फोटोज़ मैंने गूगल ड्राइव में सेव कर दिया, आप खुद जाकर भी चेक करना। पंद्रह हज़ार के हिसाब से, फाइव जी के हिसाब से कैमरा भी इसमें यूजेबल है। इवन बैटरी का कॉम्बिनेशन भी देखो, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और बॉक्स के अंदर आपको फोर्टी फाइव वॉट का चार्जर मिलता है। वैसे नेटवर्क के अंदर भी यहाँ पे आपको 5G एकदम कांस्टेंट मिल रहा है। सार वैल्यू भी इस फोन की एकदम अच्छी है। यहाँ पे ऐसा सिम स्लॉट दिया है, या तो आप दो सिम लगा सकते हो या एक सिम और एक एसडी कार्ड, तो ये भी ठीक है। दो माइक भी है तो कॉल क्वालिटी के अंदर टेंशन नहीं है। अब आखिरी में यही सवाल रहता है कि किस चीज़ की टेंशन है, तो भाई मैंने जितना टेस्ट किया है अभी फ्लिपकार्ट पे जो शो कर रहा है मोस्ट पावरफुल प्रोसेसर वाला फ़ोन अंडर फिफ्टीन थाउजेंड, अगर ये इस प्राइस पे आता है तो बहुत बड़ी मेजर इशू नहीं दिख रहे हैं। कैमरे के अंदर हाँ हार्श लाइट के अंदर थोड़ा काम करना है, सॉफ्टवेयर के अंदर एनिमेशंस पे थोड़ा सा काम करना है। इसके अलावा मेजर इशू मुझे दिखे नहीं। मेन फोन की तरह यूज करने का पूरा मन है। तो अगर आप कहोगे कमेंट सेक्शन में कि इसका कंप्लीट रिव्यू चाहिए तो इसको मेन फोन की तरह टेस्ट करूंगा और इसका कंप्लीट रिव्यू लेके आऊंगा। किसी फोन के साथ कंपैरिजन देखना है तो वो भी बता देना कमेंट सेक्शन में, उसकी वीडियो भी लेके आ जाऊंगा। होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो। मैं ऐसे सिंपल वीडियोस बनाता हूँ, वो दो वीडियो देखनी है, ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे करना। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर भी कर देना। कोई सवाल रह गया अभी भी इस फोन को लेके तो कमेंट सेक्शन में पूछना। मिलते हैं आप लोग अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.